कोई वस्तू, कोई भोजन आप बनाकर लेकर गए हो, कोई पकवान आप बनाकर लेकर गए हो, कोई फल लेकर गए हो, यदि शिवलिंग पर वो पकवान, वो मिठाई, वो फल तच हो गया, तो वो खाने के योग्य नहीं रहता, वो घर पर लेकर मताना, मंदिर में ही छोड़ क यदि भोजन पकवान, मिठाई शिवलिंग यहाँ पर है और भोजन का भोग तुम दे इतनी दूर से लगाया है फल इतनी दूर रखा है वो शिवलिंग पर टच नहीं करा गया है तो उस परशाद को उस थल को आपा सक्कून उसको पर जो शिवलिंग पर टच हो गया फिर वो केवल नंदी श्रङगी, भरंगी प्रेतों का, भूतों का आहूतों का भाग होता है प्रेत भूतों आहूतों का वो फिर खाने योगी नहीं है हाँ, यदि नर्वदेश्वर महादेव हैं नर्वदाजी के जल से श्विलिंग किस थापना कहीं पर है, या आपके घर में हैं, तो उसको कुछ भी टच हो जाए, वो पासकते हो, पर बाकी के श्विलिंग को इस पर शकिया हुआ, नहीं पासकते हो, केवल एक नर्वदे इश्वर महादे, नर्वदा के जल से, कई लोग कुछ थे हैं, ये साप है कौन, ये सर्प है कौन, तो उसको बताओ, ये भगवान शंकर के गले में, जो एक साप पड़ा हुआ है, ये भगवान विश्णू है, और शंकर भगवान के सिर पर, जो जटा में साप दिखता है, वो हाथ में साप बंदे रहते हैं, वो दो हाथों में कमर पर, सिर पर, केशो पर, जो साप पाँच नजर आते हैं, वो तो बताओ, ये संकर भगवान की पाँच लड़कियां है, जया, विशहरा, शामली बारी, दो तली और देव, ये पाँचो लड़कियां भगवान शंकर के इड़द इड़द हुंती हैं, आस-पास ब्रमन करते हैं, सबीत, ये शिवकी बेटियां, भगवान शंकर के साथ, ब्रमन करते हैं, पाँच, जया, पिशहरा, शामली बारी, दो तली, और देव, ये जो पाँच पुत्रियां थी, शंकर भगवान की, ये वासुकी को दी गई थी महाराज, क्योंकि ये सर्पकी योनी में थी, इसलिए ये वासुकी नाग को प्रडान करी गई थी, वासुकी ना कौन सा, जिसने मन्थन कराया, वासुकी ना कौन सा, जिसके फण पर पून प्रत्वी बिराज माने वासुकी ना कौन सा जो निरंतर देवताओं के हित के लिए कारे करता रहता एक पान के पत्टे के उपर मात्र पान पान जानते हो वो खाने वाले पान जाता उसका पत्ता पान के पत्ते के उपर जो चंदन से शंकर के नाम पारवती का नाम और ब्रह्मानी सरसती का नाम लेकर शिव को समरपित कर दे महाराज उसकी भी तिथी बताईए बड़ी सुन्दर है जब रवी का पुष्य योग पड़े रवी पुष्य नक्षत्र हो रवी का पुष्य योग पड़े उस समय पान के पत्ते पर चंदन से शंकर पारवती और सरसती का इस्मर्ण करकर जो शिवलिंग के ऊपर उस पान के पत्ते को चड़ा कर पांच बिल पत्र तीन समी पत्र समरपित कर देते हैं उस बच्चे से चड़वा देते हैं वो बच्चा कभी पढ़ने में कमजोर नहीं होता बिद्या में बढ़ता ही पढ़ता है पलट कर माबाप को देखना ही नहीं पढ़ेगा बच्चे को कभी भी माँ को कहना ही नहीं पढ़ेगा कि पढ़ने पढ़ेगा पड़ेगा रुचि से पड़ेगा पांच बेल पद्र तीन समीप समर्पित कर दें बागवान शंकर का इस्मरण करें और उस बच्चे को प्रणाम करवाकर वापिस लेकर आएं बच्चा विध्या में परवल होता है विध्या परका भगमान शिव देने वाला है सरसती को स्व बुट बोदे शिवęt्यू महापुरान इक चथा लिंघ पुरान इक फिरा जाती था गिसली है 20纟 करता हुआ नियुकर मेरे लिए वही करते ही आपि यालनी चाहिए एक समय करना चाहिए अपने को द्रयास करने हाज पर किम्नान पर झाहरे हैं हो किसी प्क प्म प्रहस्या मिनिट पेfel कुंग नाष्य कर चोopard तो हो जाता है, शमी के पेडğ के अजयार गुना फल बेल पत्री के पेड़ के नीचे गए हो अम नमश्य नमश्य औा अम का जाब करिये फल मिलेगा उस फल को हमें पाना, कई लोग करते हैं माराज हम पुझन बहुत करते हैं हम पाट करते हैं, हम अर्चना करते हैं, हम बरत रखते हैं, हम उपासना करते हैं, हम दान करते हैं, हम पुन करते हैं, हम सत्कर्म करते हैं, उसके बाद भी दुख क्यों है, हम कुजन तो कर रहा है, आपके पेट में दर्द हुआ, मानलो आपके सिर में दर्द हुआ, अब सिर म गोली खाली और गोली खाने के बाद तुम्हें थोड़ा सा असर भी हो गया पर इतनी गोणियां जो खाई है तो बाद में लेक्षन तो करेगी कुछ तकलीप तो देगी कुछ गर्मी तो करेगी बीपी शुगर उंचा नीचा कर सकती है आपने पाई उसी तरह मंत्र माला अच्छे से पढ़िये तो उसमें बताया है उसमें वर्णन किया है हम पाट करने बेठे इतनी बड़ी पोथी लेके लोग बेठ जाते हैं पहले रामरक्षास्तोत पढ़ लिए फिर ये पढ़ लिए गीता जी का ध्याय पढ़ लिया ये पढ़ लिया ये चालीसा दुरगा कियल मारी बस इतनी बड़ी जादा से जादा होगी तो इतना बड़ा पूर्जन का घर कमरा उसमें इतना सारा देवता रामेश्वर गई तो उनको लियाई जगनाजी गई तो उनको लियाई द्वारका गई तो उनको लियाई ब्रंदावन गई तो उनको लियाई महांकाले पित्र देव ये देव, कुल देवी, संक देव, zelf दिया देव, आउiden, गणे जी संकर जी अन्माण ili eheit, जी सочкиthank an २ भगवान को निला धुला के कटोरी धर दि इतनी बड़ी अलमारी में सारा देव ता एसा कसा कसा या बेटा है और तीरत करने फिर गई तो गणेजी संकर भगवान से बोले पिता जी फिर जा रही है संकर भगवान बोले बेटा खसक के बेटा फिर पकड़ के लाईगी किसी खसक के बेटा फिर लाईगी किसी फिर लगी आई फिर रख दिया उजन करने आई कलस रख दिया मंदिर में ढूल गया भगवान पूरा गीला हो गया ज़ने जी संकर जी से बोले पिता जी पूरा गीला करके चली गई संकर भगवान बोले बेटा तो कली आएगी दिया लगा के गई अब तो गीले में बेटो अब नहीं आने बेटो बहुत ध्यान देना साव इस कथा को आपके उपर लेकर समझाया जा रहा है क्योंकि श्युम महापुरान की कथा कहती है कि आप जो मंतर जप रहे हो आप जो माला जप रहे हो आप जो साधना कर रहे हो आप जो पाट कर रहे हो वो आप पर असर कर रहा है कि नहीं कर रहा है वो आपको समझे रहा है राम रक्षा इस्त्रोत का पाट करो तो पहले हनमान चालीसा पढ़ो फिर राम रक्षा इस्त्रोत करो शिव चालीसा दुरगा चालीसा गनेश चालीसा हनमान चालीसा गायत्री चालीसा इन चार पाट चालीसा को एक साथ कभी नहीं पढ़ना एक चालीसा यदि आपने पढ़ ली है सुरू में तो पाट पूरा होने के बाद जब उठने की तैयारी हो तब दूसरी चालीसा पढ़ दो बाकी की चालीसा भले आप पाट में पढ़ दो पर एक साथ चार चालीसा का पाट नहीं होना चाहिए पाट करने बेटे हो किसी एक मंतर की माला जपर है ओम नमा भगवतिवा सुदेवाई जपा या संकर जी का मंतर जपा या गुरू का मंतर जपा या ये मंतर जपा या वो मंतर जपा उस मंतर को जपने में बीच में कुछ गेप होना चाहिए एक साथ रट्टा मार पे ओमना भगतिश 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 ओमना भ पहर मत रखिये। कई माताओं को फुर्षत नहीं मिलती। अभिशेक करवा लेते हैं गर में कई ट verses पूजय करवा देते हैं और शंक्रभगवान रात भर बेखे रहते हैं। पार्थिव श्विणिग रात भर नहीं होना चाहिए। केवल clearing की तीजका सा होता है जिस दिन पार्थिव श्विलिंग रात भर पुजा जाता है रात भर पार्थिव श्विलिंग तो ब्रहमन स्वेत मट्टी का छत्रिय लाल मट्टी का वैश पिली मट्टी का और शुद्रकाली मिट्टी का श्विलिंग का निर्मान करे रात भर श्विलिंग को ना कि शंकर भगवान के प्रशाद को रात बर नहीं रखना कहीं श्यू मंदर में गयो और प्रशाद मिला भी आपको बैसे तो शंकर जी के मंदर में प्रशाद नहीं मिलता क्यों तो लिंग पुराण के अंदर और श्यू महापुराण के अंदर बर्णन किया गया कि भगवान संकर ने नंदी को वचन दिया था सुनो नंदी संकर भगवान से नंदी कहता है हमारा भरण पोशन कैसे हो संकर भगवान कहते हैं नंदी मेरे शिवलिंग पर यदी कई लोगों को थोड़ा ध्यान दीजेगा है बहुत कथा पर बहुत ध्यान देना शिवलिंग महापुराण की कथा है बारबर ऐसी कथा नहीं मिल सकती आपको सुनोगे आप अपनी जगा पर बोहुत वक्ता हैं बहुत परिमसे बास थे हैं पर जो कथा रस्तत्व से आपको मिल जाए। ।